हाई गाईस आप सभी कर स्वागत हैं मेरे चैनल में आज हम बनाने जा रहे हैं वेजिटेवल्स मसाला खिच्री तो चलिए बनाना शुरू करते हैं मैंने यहाँ पे पदिला लिया है जिसमें एक बॉल चावल डालेंगे यह छोटी चावल है उसी बॉल से एक बॉल मुंग का डाल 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 देंगे आप चाहे तो यहाँ पे अरहर का डाल भी ले सकते हैं अब हम इसे अच्छे से तीन चार पानी से साप कर लेंगे मैंने इसे अच्छे से साप कर लिया है अब हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए धक के छोड़ देंगे अब 15 मिनट पूरे हो चुके है अब चावल से पानी अलग कर देंगे अब हम फ्लेम अन करेंगे और इस पे कुकर चरा देंगे और कुकर को हम अच्छे से गर्म होने देंगे तो अब कुकर गर्म हो चुका है अब हम इसमें दो चमच घी डाल देंगे तो अब घी गर्म हो चुका है अब हम इसमें दो हडी मिर्च लंबी कटी भी डाल देंगे दो प्याल बारिक कटी हुई अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और फ्लेम को मीडियम रखेंगे अब हम इसे एक मिनट के लिए भून लेंगे अब एक मिनट पुरा हो चुगा है अब हम इसमें गोवी डाल देंगे जिसे मैंने छोटे-छोटे टुगरों में काट लिया है इस तरीके से अब हम गाजर डाल देंगे जिसे मैंने बारिक काट लिया है अब हम इसमें आलू डाल देंगे जिसे मैंने इस तरीके से काट लिया है अब हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे और हम इसे एक मिनट के लिए भून लेंगे अब एक मिनट पुड़े हो चुके हैं अब हम इसमें फ्रेस मटर डाल देंगे एक टमाटर बारिक कटी हुई अब हम इसे भी एक मिनट के लिए भून लेंगे possa तो अब एक मिनट पूरे हो चुके हैं अब हम इसमें एक चमाच हल्धी पॉड़र डालेंगे आधा चमाच मेर्ची पॉड़र डालेंगे दो चमाच नमक डालेंगे हम ऐसे अच्छे से चलालेंगे और मसालो को भी एक मिनट के लिए भूलेंगे तो अब एक मिनट पूरे हो चुगे हैं अब हम चावल और दाल जी से मैंने द्वो की रखा था डाल देंगे अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे अब हम उसी बॉल से छे बॉल पानी डाल देंगे अब एक छोटा चमच गरम मसाला पॉडर डाल देंगे इसे हम मिला लेंगे अब हम इसका ढककन बंद कर देंगे हाई फ्लेम पर एक सिटी लगने देंगे उसके बाद हम फ्लेम को मीडियम कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसे तिन सीटी लगने देंगे तो अब सीटी लग चुकी है अब हम फ्लेम को आप कर देंगे और कूकर का प्रेसर खात्म होने देंगे तो अब कूकर का प्रेसर निकल चुका है अब हम इसे खोल देंगे अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे अभी खिचरी गाडी है अगर गारा खिचरी खाना पसंद करते हैं तो आप इसी तरह से रखें अगर पतला खिचरी खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें गर्म पानी डाल दें और इसे अच्छे से मिला लेंगे अब हम इसके उपर बारी कटी हुई हरी धनिया चिरक देंगे और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे अब हम इसे ढख देंगे और इसके लिए हम तरका त्यार करेंगे तो अब यह गर्म हो चुका है अब हम इसमें दो चमच घी डाल देंगे कि अच्छे से गर्म हो चुका है अब हम इसमें एक चमच जीरा डाल देंगे दो से तीन सुखी लाल मिर्च दो तेज पत्ता तो अब जीरा और मिर्ची का कलर ब्रॉन हो चुका है तो हम फ्लेम को आप कर देंगे अब हम इस तरका को खिच्री में डाल देंगे और कुकर का ढखकन तुरंत बंद कर देंगे और ढखके हम इसे पांच मिनट के लिए छोड़ देंगे तो पांच मिनट पूरे हो चुके है अब हम कुकर का ढखकन खोल लेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे तो आप खिच्री बनके तयार है तो आप भी इस रेस्पी को एक बार बना कर जरूर ट्राइ करें और हमें कमेंट करके बताई कि आज की ये रेस्पी आपको कैसी लगी अगर आपको ये रेस्पी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें